मुझओकर दोस्तों पूद्सट्रों क्या पका स्वागत है। फंगल इनफेक्शन एक आम समस्या है। वैसे तो यह बसात में अधिक होती है लेकिन फंगल किसी भी मौसं में हो सकता है। फंगल इनफेक्शन एक दर्दनाक स्थिथी हो सकती है। इसमें तवचा पर रेडनेस, लाल चकते और खुजली की समस्या होने लगती हैं। अगर आपको भी एपनी तवचा पर फंगल इंफेक्शन का कई लक्षन नजर आते हैं, तो इस तिथी में डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। अगर आप फंगल इंफेक्शन के लिए लगती हैं। करेंगे तो इससे infection आधी को कम करने में मदद मिल सकती है लहसुन को ठीक करने के लिए आप लहसुन को भी उपयोग कर सकते हैं लहसुन में अधिक होता है आपको बता दे कि अलेसिन कवक और बैक्टेरिया को बढ़ाने में रोकने में मदद करता है फंगल इंफेक्शन की लक् करने में मदद कर सकती है दही में प्रोबायोटिक्स पाए जाते हैं इससे infection से राहत मिल सकती है इसके साथ ही धरी खाने से आप अपने शरीर को हाइड्रेट भी रख सकते हैं आप चाहे तो फंगल इंफेक्शन की लक्षनों को कम करने के लिए दही को तोचा पर भी लगा स से भी फंगल इंफेक्शन से राहत मिल सकती है अद्रक में एंटी फंगल गुन पाए जाते हैं फंगल इंफेक्शन को बढ़ाने से रोकने के लिए आप सुभा खाली पेट अद्रक कर सकते हैं फंगल इंफेक्शन होने पर क्या नहीं खाना चाहें फंगल इंफेक्शन होन चाहिए इसके साथ ही आपको मूंफली कादू और पिस्ते का भी सेवन करने से बचना चाहिए तो दोस्तों इस विडियो में फिलाः लिखता ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शे में जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा